Good morning kids, how are you all? I hope you all are fine. So, today I am going to teach you letter D. अब भी तक हमने C तक सीखा था, A, B, C. मैं आपको दिखाती हूँ, A, B and C. एक बार फिर से रिपीट करते हैं, ओके? Like this, A, A for apple. B, B for banana, B for ball, B for B, okay? Like this, next, C, C for cat, okay? तो students, आज हम D, D for क्या क्या होता है देखते हैं, D for dog, D for deer, D for drum, okay? Second subject, math. Math में हमने 1, 2 और 3. 1, 2, 3 देख लिए हैं कि कैसे कैसे होते हैं, चलिए एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं. Like this, 1, 1, 2, 3, okay? आज हम 4, देखे 4 कैसे होता है, 4. तो how many kites? हमार पास कितनी kites हैं? चलिए count करते हैं, 1, 2, 3, 4. 4 kites हैं, ओके? Third subject, Hindi. आज हम Hindi में E. बड़ी से एक. तो आज हम बड़ी से एक देखेंगे. E से एक लगाओ भाई, गुड़ और चीनी पाओ भाई. बड़ी से एक. अभी तक हमने क्या-क्या सीखा था? अ, आ, इ, इ. आज हमने बड़ी इ. तो चलिए एक बार देख लेते हैं, फिर देन हम एक में कलर फिल करेंगे. Like this, अ, आ से अनार. आ से आम. इ, इ से इमली. इ से एक. चलिए कलर करते हैं. सबसे पहले हम इसकी आउटलाइन में ये जो डॉट्स दे रखे हैं, इसमें ब्लैक कलर फिल कर लेते हैं, ओके? तो चलिए स्टार्ट करते हैं. Like this. And इसमें अंदर हम यालो कलर फिल करेंगे, ओके? चलिए. Like this. So kids, आपी घर पर बाट कर, Hindi, English और Math के, जो भी letters हमने सिखाए हैं, उनकी practice कीजेगा. Okay? Bye-bye. Take care.